समोसा तो हर किसी का फेवरेट होता है और जब ये समोसा मैदे की जगह आटे से बनाते हैं और फ्राई की जगह बेक करते हैं तो समोसा खाने का मज़ा दुगना हो जाता है। तो आज की वीडियो में मैं फ्राई और बेक दोनों तरीका बताऊँगी और साथ ही साथ हम इसे मैदे की जगह आटे से बनाएँगे। तो है ना मज़ेदार रेसिपी? तो क्यों ना अब किसी भी पार्टी और त्यौहार को और भी ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी बनाए इस समोसे की रेसिपी से। तो चलिए आज की बहुत ही मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं। तो समोसा बनाने के लिए सबसे पहले हम dough बना लेंगे। तो मैं यहाँ पे दो कप गेहूँ के आटे का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपको मैदा का समोसा बनाना है तो मैदा यूज़ करें या फिर आटा मैदा मिला के भी यूज़ कर सकते हैं। एक छोटी चम्मच अजवाइन को ऐसे इसमें रगड़ के डाल देंगे ताकि इसका फ्लेवर जो है वो अच्छे से आए। फिर हम इसमें डाल देंगे नमक। तो यहाँ पे स्वाद के अनुसार नमक डालें और डेढ़ छोटी चम्मच हम इसमें घी डाल देंगे। घी की जगह आप तेल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन घी से मोइन ज़्यादा अच्छा बनता है और आपके समोसे जो है वो ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। तो यहाँ पे घी से मैंने इसे मिक्स कर दिया। अब हम इसमें पानी डाल के इसका एक dough बना लेंगे। तो समोसे का जो dough है वो आपको कड़ा रखना है, सॉफ्ट नहीं गूंदना है, नहीं तो उसका शेप जो है वो अच्छे से सेट नहीं होगा। तो थोड़ा-थोड़ा करके पानी मिलाएँ और इसका एक कड़ा dough बना ले। ये देखिए, अब हम इस dough को 15 मिनट के लिए रख देंगे ताकि ये सेट हो जाए। तब तक हम मसाला बना लेते हैं। तो stuffing का मसाला बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में हम डाल देंगे दो बड़े चम्मच साबुत जीरा। साथ में ही हम इसमें डाल देंगे तीन बड़े चम्मच धनिया। धनिया की क्वांटिटी ज़्यादा रखें। एक बड़ा चम्मच हम इसमें साबुत काली मिर्च डाल देंगे और इसके बाद इन सबको भून लेंगे। जैसे ही मसालों से अच्छी खुशबू आने लगेगी हम गैस को बंद कर देंगे और इसे निकाल लेंगे। तो यहाँ पे मसाला हमारा चटकने लगा है। ये देखिए जीरा वगैरह ऐसे आवाज़ आने लगती है जब वो अच्छे से रोस्ट हो जाता है तो। तो हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे और थोड़ा सा ठंडा कर लेंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा तब हम इसे क्रश कर लेंगे। आप चाहिए तो मिक्सर में भी इसे पीस सकते हैं, लेकिन ऐसे क्रश करेंगे ना तो फ्लेवर ज़्यादा अच्छा निखर के आता है। तो हम इसे अच्छे से ऐसे क्रश कर लेते हैं और आप इसे ना थोड़ा मोटा ही कूटें, इसका फाइन पाउडर नहीं बनाना है, थोड़ा सा ऐसे थिक रखें तो स्वाद ज़्यादा अच्छा आएगा मसालों का। ये देखिए ऐसा रखना है हमें। तो यहाँ पे हमारा मसाला रेडी है। अब हम चलते हैं आलू का मसाला भूनने के प्रोसेस में। तो उसके लिए सेम पैन में मैं दो चम्मच तेल गरम करूँगी। तेल का इस्तेमाल इसमें ज़्यादा नहीं करना है। अब हम इसमें डाल देंगे एक छोटी चम्मच जीरा। जीरा को अच्छे से भून लें। जैसे ही जीरा का कलर चेंज हो जाएगा हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च का पेस्ट या फिर कुटी हुई हरी मिर्च। तो अगर आपको अच्छा समोसा बनाना है ना तो ये सारे स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं। तो चार बड़ी हरी मिर्च को जो तीखा कम होता है उसको मैंने खलबट्टे में कूट लिया था। इस पेस्ट को इसमें डाल देंगे और तेल में भून लेंगे। हरी मिर्च जैसे ही तेल में पकाएँगे ना इतनी अच्छी खुशबू आएगी, खांसी नहीं आएगी, टेंशन मत लो, बहुत ही अच्छी खुशबू आएगी। तो जैसे ही हरी मिर्च पक जाएगा 400 ग्राम उबले हुए आलू ले ले, छिलका निकाल ले और उसे ऐसे क्रश करके इस पैन में डाल देंगे हम। तो यहाँ पे ये देखिए मीडियम साइज़ के मैंने आलू लिए हैं और आलू को चार सीटी में उबाला था मैंने मीडियम फ्लेम पे।
तो यहाँ पे आलू डालने के बाद हम इसमें मसाले डालेंगे। तो आधी छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर डाल दें, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे। साथ में ही हम इसमें आधी छोटी चम्मच Garam masala डालेंगे और इसके बाद ये जो मसाला हमने कूट के रखा है ये पूरा ही डाल देंगे। पूरा मसाला आपको इतनी क्वांटिटी में यूज़ करना है। अगर आपको एकदम पंजाबी स्टाइल समोसा बनाना है या फिर जो अच्छे अच्छे रेस्टोरेंट में मिलते हैं ना वैसा वाला समोसा बनाना है तो। तो यहाँ पे सारे मसाले डालने के बाद इसे अच्छे से मिला दें और उसके बाद लास्ट में हमें क्या करना है, आमचूर का पाउडर डालना है और नमक डालना है। तो यहाँ पे एक छोटी चम्मच आमचूर का पाउडर डाल दें और इसके साथ स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे हम। साथ में ही आप धनिया पत्ता भी डाल दें क्योंकि सबको मिलाना ही है। तो यहाँ पे एक चौथाई कप बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डालें और सबको अच्छे से मिक्स करें। मसालों को हमें एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पे भून लेना है। तो यहाँ पे सारे मसालों को अच्छे से मिक्स कर दें। अगर आपको आलू थोड़े खड़े चाहिए तो आप आलू को थोड़ा कम उबालें, यानी तीन सीटी तक ही उबालें। तो ये हमारा आलू का मसाला बन गया है। गैस को बंद किया मैंने और इसे ठंडा कर लेंगे। तो मसाला हमारा ठंडा है, आटा को हमने सेट होने के लिए रखा है। तो पहले हम आटे की लोई बना लेंगे और उसके बाद इसकी stuffing करेंगे। तो इसे रख देते हैं ठंडा होने के लिए। पंद्रह बीस मिनट बाद हम इस dough को वापस एक बार ऐसे गूंद लेंगे। ये देखिए ये अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तब हम क्या करेंगे, इसकी लोई बना लेंगे। तो लोई हमें मीडियम साइज़ की रखनी है, मतलब रोटी और चपाती से थोड़ा सा छोटा और पूरी के dough बॉल से थोड़ा सा बड़ा। इतना बड़ा साइज़ रखिए, इसमें दो समोसे आराम से बनेंगे। तो समोसा बनाने के लिए हमें क्या करना है कि रोलिंग बोर्ड पे थोड़ा सा सूखा आटा स्प्रिंकल करना है और इसके बाद इस लोई को रोल कर लेना है। बहुत ज़्यादा पतला नहीं रोल करना है, थोड़ा सा थिक रखें। तो यहाँ पे जैसे ये पूरी शेप का हो जाएगा ना, थोड़ा सा पूरी से बड़ा रोल करेंगे और इसे राउंड नहीं बेल करके थोड़ा सा अंडाकार यानी ओवल शेप में रोल करें। अब हम बीच से इसे ऐसे काट लेंगे और इसके बाद इसके दो समोसे बनाएंगे। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने कितनी थिकनेस रखी है और कैसे समोसा बनाना है वो मैं आपको दिखाती हूँ। तो यहाँ पे इसे मैंने ऐसे रख दिया है। इसके एंड को जो हमने कट किया ना, उस पार्ट को हमें ऐसे फोल्ड करके ऐसे पानी लगाना है। पानी से ये अच्छे से चिपक जाएगा। ये देखिए दूसरे साइड को भी ऐसे बंद करके और इस कोने को इसके ऊपर चिपका दे। आटा का समोसा जो है वो तेल में कभी-कभी खुल जाता है, इसीलिए इसे अच्छे से चिपकाएं और बंद करें। नहीं तो सेफर साइड आटा और मैदा को थोड़े से पानी में घोल के और उससे भी चिपका सकते हैं, उससे समोसा बिल्कुल नहीं खुलेंगे। तो यहाँ पे ये stuffing सेंटर में डाल दें और stuffing जो है वो आपको ज़्यादा रखनी है, तभी समोसा ज़्यादा अच्छा लगेगा। अब बंद कैसे करना है ये देखिए, पानी को चारों किनारों पे ऐसे लगा दें और जो हमने ज्वाइंट किया है ना उसके अपोजिट वाले साइड में, ये देखिए इसके अपोजिट हमें ऐसे एक बार फोल्ड करके प्लेट्स कर लेना है और इसके बाद दोनों को ऐसे बंद कर दें। अब किनारों को ऐसे हर तरफ से अच्छे से चिपका देंगे। ये देखिए दबा दबा के इसे अच्छे से बंद करें ताकि ये खुले नहीं और उसके बाद इसे ऐसे शेप दे दें।
तो ये हमारा समोसा जो है वो बन के तैयार हो गया। ये देखिए, है ना, आटे से बनाया है, बहुत ही परफेक्टली शेप्ड है और दिखने में भी बहुत अच्छा लग रहा है। तो यहाँ पे आप डिज़ाइन भी देख रहे हैं कि एकदम दुकान जैसा बना है, है ना? तो आप समोसे का दुकान भी खोल सकते हैं इस तरीके से। तो मैदा का समोसा तो बहुत लोग बनाते हैं, आप आटे का समोसा बना के बेचिए, लोग ज़्यादा पसंद से खाएंगे। और अगर आपको तेल नहीं यूज़ करना है तो आप उसे एयर फ्राई करके भी बेच सकते हैं। तो ये मैंने साथ में एक बिज़नेस आइडिया भी दिया। <laughs> तब हम क्या करेंगे, सेम तरीके से यहाँ पे दूसरा समोसा बना लेंगे। ये देखिए, वापस मैंने पानी से चिपका दिया। और मैं आपको बार-बार बता रही हूँ कि जब आप आटे का समोसा बनाएं तो उसे अच्छे से बंद करें। मैदा जो है वो फटाक से चिपक जाता है और मैदे के समोसे खुलते नहीं है। लेकिन जब आप आटा का समोसा बनाएं तो चिपकाना अच्छे से है, और नहीं चिपक रहा है तो थोड़ा सा आटा को पानी में घोल के उसकी लेई बना ले और उसके बाद उससे इसे चिपका ले। तो यहाँ पे इस तरीके से हम सारे समोसों को ऐसे बंद कर लेंगे। अगर आप इसे बेक या एयर फ्राई कर रहे हैं तो ये समोसा बिल्कुल नहीं खुलेगा, लेकिन अगर आप इसे फ्राई कर रहे हैं तो यहाँ पे कभी-कभी खुलने के चांसेस रहते हैं। तो ये प्रिकॉशन आपको लेना पड़ेगा। मुझे समोसा बनाने का एक्सपीरियंस है, इसीलिए मैं ये ऐसे दिखा रही हूँ। लेकिन अगर आप पहली बार बना रहे हैं तो थोड़ा सा आटा पानी में घोल के उससे चिपकाए पानी की जगह, तो ये समोसा बिल्कुल नहीं खुलेंगे। तो यहाँ पे हमारा समोसा जो है वो बन के तैयार है। अब हम इसे फ्राई करेंगे। तो समोसा को फ्राई करते वक्त तेल का टेम्परेचर एकदम कम चाहिए। तो यहाँ पे थोड़ा सा डो बॉल ऐसे डाल के देख ले। ये देखिए, तेल हमारा बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है। अगर आप बहुत ज़्यादा गर्म तेल में समोसा डाल देंगे तो उसके ऊपर बबल्स आ जाएंगे और फ्राई होने के थोड़ी देर बाद ही वो सॉफ्ट होने लगेगा, तो खाने में मज़ा नहीं आएगा। तो एकदम तेल हल्का गर्म हो तभी ये समोसा डालें और धीमी आंच पे ही आप इसे फ्राई करें। समोसा फ्राई करना थोड़ा सा पेशेंस का काम है, लेकिन अगर आपको हलवाई या दुकान जैसा समोसा चाहिए तो आपको इसे धीमी आंच पर ही फ्राई करना है। गरम तेल इसके ऊपर डालते रहें ताकि ऊपर की लेयर भी जो है वो सेट हो जाए। तो यहाँ पे मैं आपको दोनों तरीका दिखाने वाली हूँ कि आप इसे फ्राई करें और बेक करें, दोनों तरीका में आपको samosa kaise banaना है। तो यहाँ पे देखिए, जैसे इसका कलर चेंज होना शुरू हो जाएगा हम इसे पलट देंगे और गोल्डन ब्राउन आने तक इसे फ्राई करेंगे। जैसे दुकान का समोसा आता है ना, वैसा कलर आने तक आप इसे फ्राई करें। तो यहाँ पे आटा का समोसा थोड़ा सा डार्क आएगा और मैदे का समोसे का जो कलर है वो थोड़ा लाइट आता है। तो यहाँ पे इसे पलट दे और जैसे इसका कलर गोल्डन ब्राउन आ जाएगा हम इसे निकाल लेंगे। तो ये हमारा समोसा जो है वो अच्छे से फ्राई हो चुका है, तो हम इसे निकाल लेते हैं। और इसे निकालने के बाद आप स्ट्रेनर पे रखें। स्ट्रेनर पे रखने से इसके नीचे से तेल भी निकल जाता है और ये ज़्यादा समय तक क्रिस्पी भी रहता है। तो यहाँ पे मैंने फ्राइड वाले दिखा दिए हैं। ये देखिए, और एक बैच फ्राई करती हूँ। जब है समोसा तो फ्राई करेंगे ना। तो यहाँ पे तेल बहुत ज़्यादा गर्म दिख रहा है, तो यहाँ पे गैस को या तो बंद कर दें या कम कर दें और इसे ऐसे पलट पलट के फ्राई कर लेंगे। तो समोसा जो है वो फ्राई ज़्यादा अच्छा लगता है, लेकिन बहुत लोग फ्राई की वजह से या मैदा की वजह से समोसा खाते नहीं हैं। तो आप इसे एयर फ्राई या बेक कर सकते हैं और आटे से बनाएंगे तो हर कोई खा सकता है और इतना टेंशन भी लेने की ज़रूरत नहीं है, है ना। तो ये हो गए हमारे फ्राइड समोसे। देख के लग रहा है ना एकदम टेम्पटिंग, और कहीं से भी नहीं लग रहा है कि हमने इसे आटे से बनाया है, एकदम दुकान से भी अच्छा लग रहा है, है ना। तो समोसे के ऊपर सर्व करने के लिए हम थोड़ी सी हरी मिर्च फ्राई कर लेते हैं। तो हरी मिर्च को ऐसे बीच से चीरा लगा दें ताकि वो तेल में फटे नहीं और गरम तेल में इसे हल्का सा फ्राई कर ले।
तो यहाँ पे हमारा मिर्ची जो है वो फ्राई हो चुका है। तो जब समोसा सर्व करेंगे ना उसके साथ या उसके ऊपर ये मिर्ची डाल देंगे तो और भी ज़्यादा अच्छा लगेगा। बाकी के समोसों को हम एयर फ्राई कर लेते हैं। तो एयर फ्रायर को मैंने 10 मिनट के लिए 180 डिग्री पे प्रीहीट किया था। उसके बाद ये समोसा रख दिया और वापस हम इसे 20 मिनट के लिए 180 डिग्री पर ही बेक करेंगे। जैसे ही 20 मिनट हो जाएगा हम इसे खोल के चेक कर लेंगे। और मैंने यहाँ पे zero oil यूज़ किया, थोड़ा भी ऑयल की ब्रशिंग भी नहीं की है इस समोसे के ऊपर। और ये देखिए कलर कितना बढ़िया आ रहा है। तो यहाँ पे आप zero oil samosa बना सकते हैं हेल्दी तरीके से, वो भी आटे से। तो एयर फ्राई करें या बेक करें, टेम्परेचर सेम रखें और 20 मिनट घड़ी देख के आपको इसे बेक या एयर फ्राई करना है। तो यहाँ पे हमारे दोनों समोसे बन के तैयार है। अब हम इसे टमाटो केचप और हरी चटनी के साथ सर्व कर देंगे। तो जो हमने हरी मिर्च फ्राई की ना वो इसके ऊपर ऐसे रख दे। आहा, मज़ा ही आ गया। और क्या चाहिए, समोसा गरम-गरम, वो भी आटे का, फ्राई बिना फ्राई दोनों ऑप्शन मैंने दिखाया, साथ में हरी चटनी। इससे ज़्यादा टेस्टी कुछ हो ही नहीं सकता और इससे मज़ेदार रेसिपी भी नहीं हो सकती है ना। तो यहाँ पे मैं आपको फ्राइड और baked दोनों समोसे तोड़ के दिखाती हूँ। तो ये हमारा फ्राइड समोसा है, ये देखिए, इसे मैंने 15 मिनट पहले फ्राई किया था तो ये थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है। और अब हम बेक वाला दिखाते हैं। पहले मैंने फ्राई किया और बाद में बेक किया, तो जो बेक्ड वाला समोसा है वो ज़्यादा क्रिस्पी है और गर्म है, क्योंकि इसे मैंने तुरंत अभी एयर फ्रायर से निकाला है। आटा वाला समोसा फ्राइड भी बहुत टेस्टी लगता है और वो भी परफेक्टली क्रिस्पी होता है। तो जो रेसिपी आपको अच्छी लगे वो आप ट्राई करें और अपने त्यौहार को या मेहमान को हेल्दी चीज़ें खिलाएं इस तरीके से। तो उम्मीद करती हूँ कि आज की सुपर टेस्टी रेसिपी आपको पसंद आई होगी।